गाइज, आपका जो विंडोज़ के रिलेटेड जो आपका कैमरा है, अगर वो कैमरा अगर आपके यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, कुछ इस तरह का प्रॉब्लम शो हो रहा है आपको, कुछ इस तरह का एरर शो हो रहा है, जैसे आप यहाँ पे देखोगे zero X A double zero F four two double four कुछ इस तरह का एरर शो हो रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को, इस एरर को आप परमानेंटली किस तरह से और कैसे सॉल्व करेंगे, मैं आपको यहाँ पे मेथड बाय मेथड आगे बताने वाला हूँ। और मैं आपको यहाँ पे टोटल सिक्स मेथड्स मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। उन सिक्स मेथड्स को अप्लाई करने के बाद जो आपका कैमरा से रिलेटेड जो ये एरर आ रहा है, जो प्रॉब्लम आ रहा है, ये प्रॉब्लम आपका परमानेंटली सॉल्व हो जाने वाला है। तो गाइज, जैसे मैं आपको यहाँ पे सबसे पहला मेथड बताता हूँ। आपको करना क्या है कि आपको अपने कीबोर्ड में विंडोज़ प्लस आई बटन को प्रेस करके आपको यहाँ पे अपने विंडोज़ के सेटिंग्स को आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद फिर आपको यहाँ पे प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे चले जाना है और आपको यहाँ पे कैमरे से रिलेटेड आपको यहाँ पे ऑप्शंस में आपको यहाँ पे जाना है। जैसे यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करोगे तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे कैमरे के रिलेटेड आपको यहाँ पे ये ऑप्शन शो होगा, तो आपको इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पे चले जाना है। और इस ऑप्शन पे आने के बाद अब आपको यहाँ पे चेक करना है कि यहाँ आपका यहाँ जो कैमरा एक्सेस है यहाँ पे ये आपका टर्न ऑन है कि नहीं। अगर बाय the way आपका ये टर्न ऑन नहीं रहता है, टर्न ऑफ रहता है, और बाकी सभी जितने ऑप्शन ऑप्शंस है एप्लीकेशंस के रिलेटेड, जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे एप्लीकेशंस के रिलेटेड जितने भी ऑप्शंस है, अगर आपके यहाँ पे ये तभी टर्न ऑफ रहते हैं तो आपको करना क्या है कि आपको इन सभी को टर्न ऑन कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे इन सभी को टर्न ऑन कर देता हूँ एक एक करके, और आप यहाँ पे देखो कि यहाँ पे कैमरा का जो ये ऑप्शन है इसको तो आपको खास करके आपको यहाँ पे टर्न ऑन कर लेना है और बाकी सभी ऑप्शंस को आपको यहाँ पे टर्न ऑन कर लेना है। सभी को टर्न ऑन कर लेने के बाद फिर आपको यहाँ पे आप इसे कट कर देना है। अब मैं आपको यहाँ पे सेकंड मेथड बताता हूँ। सेकंड मेथड में आपको करना क्या है, सेकंड मेथड में भी आपको यहाँ पे विंडोज़ प्लस आई बटन को प्रेस करके आपको यहाँ पे विंडोज़ के सेटिंग्स को आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद अब आपको यहाँ पे सिस्टम वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे चले जाना है। सिस्टम वाले ऑप्शन पे आने के बाद फिर आपको यहाँ पे ट्रबल शूट के रिलेटेड आपको यहाँ पे ऑप्शन को फाइंड आउट करना है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे तो आपको इस ऑप्शन पे चले जाना है। फिर इस ऑप्शन पे आने के बाद फिर आपको यहाँ पे ट्रबल शूट वाले ऑप्शन पे चले जाना है, मैंने अदर ट्रबल शूट वाले ऑप्शन पे। और इस ऑप्शन पे आने के बाद फिर आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे कैमरा के रिलेटेड आपके यहाँ पे ये ऑप्शन आपके यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपके यहाँ पे करना क्या है कि यहाँ पे जैसे आप राइट साइड में देखोगे यहाँ पे आपको रन का बटन आपके यहाँ पे शो होगा। तो आपको यहाँ पे इस रन बटन पे क्लिक कर कर आपको एक बार अपने इस कैमरे वाले ऑप्शन को आपको यहाँ पे ट्रबल शूट कर लेना है। तो आप इस रन बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये ट्रबल शूट होना स्टार्ट हो जाएगा। अभी फिलहाल तो मैं यहाँ पे ट्रबल शूट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप यहाँ पे रन बटन पे क्लिक करके आप यहाँ पे ट्रबल शूट कीजिएगा। यहाँ पे ट्रबल शूट होने में जैसे मैं आपको बता दूँ कुछ मिनट या कुछ सेकंड का आपको यहाँ पे टाइम लगेगा, यानी कुछ मिनट का ही आपको यहाँ पे टाइम लगेगा, फाइव टू टेन मिनट का आपको यहाँ पे टाइम लगेगा और यहाँ पे ट्रबल शूट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे ट्रबल शूट इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि यहाँ पे ज़रा टाइम लगेगा, इसलिए मैं यहाँ पे ट्रबल शूट नहीं कर रहा हूँ, लेकिन आप यहाँ पे ट्रबल शूट कर लीजिएगा रन बटन पर क्लिक करके। ट्रबल शूट कर लेने के बाद अब मैं आपको यहाँ पे थर्ड मेथड बताता हूँ कि थर्ड मेथड में आपको करना क्या है। आपको अगेन आपको अपने विंडोज़ के सेटिंग्स को आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फिर आपको सिस्टम वाले ऑप्शन पे अगेन चले जाना है। सिस्टम वाले ऑप्शन पे जाने के बाद फिर आपको अगेन आपको ट्रबल शूट वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे चले जाना है।
और आपको यहाँ पे अदर ट्रबल शूटर पर अगेन आपको यहाँ पे चले जाना है और इस बार आपको यहाँ पे विंडोज़ स्टोर ऐप को यहाँ पे फाइंड आउट करना है। जैसे यहाँ पे जिसमें फाइंड आउट करता हूँ विंडोज़ स्टोर ऐप, तो यहाँ पे मेरा विंडोज़ स्टोर ऐप यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे कहीं पे भी यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, ऐसे एंड में ही आपको यहाँ पे शो होता है विंडोज़ स्टोर ऐप। तो यहाँ पे करना क्या है कि उसको भी आपको यहाँ पे एक बार ट्रबल शूट कर लेना है। अगर बाय the way आपका यहाँ पे शो हो रहा है तो विंडोज़ स्टोर ऐप अगर बाय the way आपका यहाँ पे शो होता है तो, मेरे केस में यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, लेकिन अगर आपके केस में यहाँ पे शो होता है तो आपको उसे भी आपको एक बार ट्रबल शूट कर लेना है। जैसे मैं आपको बताया हूँ ट्रबल शूट कैसे करना है, आपको यहाँ पे रन बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पे विंडोज़ स्टोर ऐप आपका यहाँ पे ट्रबल शूट होना स्टार्ट हो जाएगा। कुछ मिनट का टाइम लगेगा और आपके यहाँ पे कंप्लीटली ट्रबल शूट हो जाएगा। उसे भी ट्रबल शूट कर लेने के बाद अब मैं आपको यहाँ पे फोर्थ नंबर मेथड बताता हूँ। तो फोर्थ नंबर मेथड में आपको करना क्या है कि आपको अपने स्टार्ट मेन्यू के ऊपर राइट क्लिक करना है और आपको यहाँ पे डिवाइस मैनेजर को आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद अब आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको कैमरास का आपको यहाँ पे ये ऑप्शन होगा, तो आपको इस ऑप्शन पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो कैमरा का आपका यहाँ पे ये जो ऑप्शन होगा तो आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करके आपको यहाँ पे इसे अनइंस्टॉल डिवाइस पे क्लिक करना है और आपके यहाँ पे ये जो कैमरा है ये आपके यहाँ पे शो नहीं होगा। सबसे पहले तो आपको इसे अनइंस्टॉल करना है, फिर उसके बाद करना क्या है मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। तो यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे अनइंस्टॉल डिवाइस पे क्लिक करता हूँ, then uninstall, और यहाँ पे जो मेरा कैमरा है यहाँ पे अनइंस्टॉल हो जाएगा, यहाँ पे शो नहीं होगा। जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे कहीं पे भी अब आपको यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। अब आपको करना क्या है कि अब आपको यहाँ पे इस एक्शन वाले बटन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको सर्च फॉर हार्डवेयर चेंजेस पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे स्कैनिंग होगा, हार्डवेयर चेंजेस आपका यहाँ पे होगा और यहाँ पे क्या होगा, कुछ सेकंड बाद आपके यहाँ पे कैमरा अब यहाँ पे शो होने लगेगा। जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे क्या हुआ है कि वो अनइंस्टॉल हो गया था, मैं उसे अनइंस्टॉल कर दिया हूँ। अनइंस्टॉल करने के बाद हार्डवेयर चेंजेस पर आप यहाँ पे क्लिक करोगे, स्कैन हार्डवेयर चेंजेस पे क्लिक करोगे तो वो आपका दोबारा से आपका यहाँ पे री इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे ये री इंस्टॉल हो गया है। री इंस्टॉल हो जाने के बाद फिर आपको करना क्या है कि आपको इसे कट कर लेना है। कट करने के बाद फिर आपको आपको एक बार अपने विंडोज़ को रीस्टार्ट कर लेना है। या आप चाहे तो विंडोज़ को रीस्टार्ट नहीं कर रहे हो तो आप यहाँ पे एक बार विंडोज़ एक्सप्लोरर को आप यहाँ पे एक बार रीस्टार्ट कर लीजिएगा। विंडोज़ एक्सप्लोरर को रीस्टार्ट कैसे करना है, आपको यहाँ पे अपने टास्क बार पे आपको यहाँ पे राइट क्लिक करना है और आपको यहाँ पे टास्क मैनेजर को ओपन कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे विंडोज़ एक्सप्लोरर को ही मैं यहाँ पे मैंने यहाँ पे रीस्टार्ट करता हूँ। आप चाहे तो आप अपने सिस्टम को भी यहाँ पे रीस्टार्ट कर सकते हैं। तो जैसे स्क्रॉल डाउन करता हूँ और यहाँ पे आप एंड में ही देखोगे यहाँ पे आपको विंडोज़ एक्सप्लोरर का आपको यहाँ पे ये ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपको करना क्या है कि आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करना है और आपको इसे रीस्टार्ट कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे रीस्टार्ट का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो होगा, तो आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करना है और आपका जो विंडोज़ एक्सप्लोरर जो है वो आपका कंप्लीटली यहाँ पे रीस्टार्ट होगा और आपको इसे कट कर लेना है। रीस्टार्ट कर लेने के बाद अब मैं आपको यहाँ पे फिफ्थ नंबर मेथड बताऊंगा। तो फिफ्थ नंबर मेथड में भी आपको करना क्या है कि आपको अपने कीबोर्ड में विंडोज़ प्लस आई बटन को प्रेस करके आपको यहाँ पे अपने विंडोज़ के सेटिंग्स को आपको यहाँ पे अगेन ओपन कर लेना है और आपको इस बार आपको यहाँ पे ऐप्स वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे चले जाना है। ऐप्स वाले ऑप्शन पे आने के बाद फिर आपको यहाँ पे इंस्टॉल्ड ऐप्स का आपको यहाँ पे ये ऑप्शन होगा, तो आपको इस ऑप्शन पे आपको यहाँ पे चले जाना है।
इस ऑप्शन पे आने के बाद अब आपको करना क्या है कि आप यहाँ पे देखोगे यहाँ आपको यहाँ पे सर्च ऐप्स का आपको यहाँ पे ऑप्शन शो होगा, मैंने सर्च बार आपको यहाँ पे शो होगा। तो आपको यहाँ पे करना क्या है कि आपको यहाँ पे कैमरा आपको यहाँ पे टाइप करके आपको यहाँ पे सर्च करना है, C A M E R A. जैसे मैं यहाँ पे कैमरा टाइप करके सर्च किया हूँ तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे कैमरा आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। अब आपको करना क्या है कि अब आपको यहाँ पे राइट साइड की ओर आपको यहाँ पे थ्री डॉट का आपको यहाँ पे आइकन शो हो रहा होगा, मेन्यू आइकन, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और आपको यहाँ पे एडवांस ऑप्शंस पर आपको यहाँ पे क्लिक करके आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद फिर आपको इसे डाउनलोड की ओर स्क्रॉल डाउन करना है और अब आप यहाँ पे देखोगे आपको यहाँ पे रिपेयर का बटन आपको यहाँ पे शो होगा और रीसेट का आपको यहाँ पे बटन शो होगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे अपने कैमरा को एक बार रिपेयर भी कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे रिपेयर करता हूँ और रिपेयर का प्रोसेस हो जाने के बाद फिर आपको यहाँ पे इसे रीसेट भी करना है। तो यहाँ पे रिपेयर हो चुका है और यहाँ पे ये टिक लग चुका है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो। रिपेयर हो जाने के बाद फिर आपको यहाँ पे इसे रीसेट भी कर लेना है, रीसेट। तो यहाँ पे मेरा ये कम्प्लीटली रीसेट भी हो चुका है, यहाँ पे टिक लग चुका है। अब आपको करना क्या है कि अब आपको इसे कट कर लेना है। और जैसे मैं आपको बता दूं, हो सकता है आपको यहाँ पे ये वीडियो ज़रा लॉन्ग लग रहा होगा, लेकिन मैं गारंटी देता हूँ कि यहाँ पे मैं जितने भी मेथड्स मैं आपको आगे बताने वाला हूँ या जितने भी मेथड्स बताया हूँ, उन सभी मेथड्स को कर लेने के बाद और आपका जो कैमरा के रिलेटेड जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम आपका परमानेंटली सॉल्व हो जाएगा। अब मैं आपको यहाँ पे नेक्स्ट मेथड बताता हूँ, जो लास्ट मेथड है, सिक्स नंबर मेथड। तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि आपको अगेन आपको अपने डिवाइस मैनेजर को आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। अब आपको इस बार करना क्या है कि आपको यहाँ पे डिस्प्ले एडेप्टर का आपको यहाँ पे ये ऑप्शन आपको यहाँ पे शो होगा, डिस्प्ले एडेप्टर्स के नेम से। तो यहाँ पे आपको इस ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे जो भी डिस्प्ले एडेप्टर का जो ड्राइवर होगा आपको उस ड्राइवर को, जैसे यहाँ पे मेरा इंटेल एच डी ग्राफिक्स यहाँ पे ड्राइवर शो हो रहा है, तो हो सकता है आपको भी यहाँ पे शो हो या नेम आपको यहाँ पे जरा डिफरेंट शो हो। तो आपको यहाँ पे करना क्या है कि आपको इसके ऊपर राइट क्लिक कर आपको यहाँ पे इसे अपडेट ड्राइवर पे क्लिक करके आपको इसे अपडेट कर लेना है। और जब भी आप यहाँ पे किसी भी ड्राइवर को आप यहाँ पे अपडेट कर रहे हो तो आप यहाँ पे मेक श्योर आप यहाँ पे चेक कर लीजिएगा कि आपके सिस्टम में इंटरनेट कनेक्शन वगैरह आपके यहाँ पे कनेक्ट है कि नहीं। अगर बाय the way connect नहीं रहता है तो आप यहाँ पे कनेक्ट कर लीजिएगा, तभी जाकर आप यहाँ पे किसी भी आप ड्राइवर को आप यहाँ पे अप टू डेट कीजिएगा। तो आपको यहाँ पे सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स वाले ऑप्शन पर आपके यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे अगर बाय the way आपके यहाँ पे ड्राइवर अपडेट नहीं होगा तो यहाँ पे अप टू डेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद फिर आपको यहाँ पे search for updated drivers on Windows update पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे विंडोज़ अपडेट के रिलेटेड आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस हो जाएगा। तो यहाँ पे करना क्या है कि यहाँ पे आपको अपने विंडोज़ को भी आपको यहाँ पे अपडेट कर लेना है। अगर बाय the way आपका विंडोज़ अपडेट नहीं है तो तो यहाँ पे आपको चेक फॉर अपडेट्स का आपको यहाँ पे ऑप्शन शो होगा, या हो सकता है आपको यहाँ पे अपडेट now का आपको यहाँ पे ऑप्शन शो हो, तो आपको उन दोनों बटन पे आपको यहाँ पे क्लिक करके आपको यहाँ पे अप टू डेट कर लेना है। या कभी कभार क्या होता है कि यहाँ पे रीस्टार्ट का आपको यहाँ पे बटन शो होता है, तो यहाँ पे क्या है कि आपको यहाँ पे अपने सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। मैंने उसी बटन पर क्लिक कर और रीस्टार्ट करने के बाद फिर आप यहाँ पे विंडोज़ अपडेट वाले ऑप्शन पे आप यहाँ पे आओगे। अगेन से आप इस वाले इंटरफेस पे आने के बाद फिर आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे आपको चेक फॉर अपडेट्स का ऑप्शन होगा, नहीं तो आपको यहाँ पे अपडेट now का आपको यहाँ पे ऑप्शन होगा, नहीं तो आपको यहाँ पे डाउनलोड एंड इंस्टॉल का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो होगा।
तो आपको इस बटन पे क्लिक कर कर आपको यहाँ पे अपने विंडोज़ को अप टू डेट कर लेना है। तो अभी फ़िलहाल तो मैं यहाँ पे अप टू डेट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे ज़रा टाइम लगता है। जैसे मैं आपको बता दूँ यहाँ पे कुछ मिनट का आपको यहाँ पे टाइम लगेगा, हो सकता है आपको थर्टी मिनट या फोर्टी फाइव मिनट का भी हो सकता है आपको यहाँ पे टाइम लगेगा। तो लेकिन आप यहाँ पे अपने विंडोज़ को अप टू डेट कर लीजिएगा। अप टू डेट कर लेने के बाद, मैंने सारे चीज़ों को अपडेट कर लेने के बाद, अब आपको यहाँ पे करना क्या है कि आप एक बार क्या कीजिएगा, आप अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कीजिएगा या कोई भी ब्राउज़र आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हो तो आप अपने फेवरेट ब्राउज़र को आप यहाँ पे ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे करना क्या है कि आपका जिस भी कंपनी का आपका लैपटॉप है, जैसे फॉर एग्जांपल एच पी का रहता है लैपटॉप या आसूस का रहता है या लेनोवो का रहता है, तो आपको करना क्या है कि आपको यहाँ पे सर्च बार में उस कंपनी के ब्रांड नेम को आपको यहाँ पे टाइप करना है। जैसे एच पी का है तो एच पी करना है, नहीं तो आपको डेल का रहता है तो यहाँ पे डेल करना है। जैसे मैं यहाँ पे डेल का लैपटॉप है तो मैं यहाँ पे डेल किया हूँ। डेल करने के बाद फिर आपको यहाँ पे टाइप करना है ड्राइवर्स, डेल ड्राइवर्स आपको यहाँ पे टाइप करना है, या एच पी ड्राइवर्स टाइप करना है, या लेनोवो ड्राइवर्स आपको यहाँ पे टाइप करना है। और आपको यहाँ पे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पे शो हो जाएगा ड्राइवर्स एंड डाउनलोड का। आप जिस भी कंपनी के ब्रांड नेम को आप यहाँ पे टाइप कर रहे हो तो उसके रिलेटेड आपको यहाँ पे ड्राइवर्स एंड डाउनलोड का ऑप्शन शो होगा ही होगा। तो आपको इसी ऑप्शन पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। एच पी के रिलेटेड हो गया या लेनोवो के रिलेटेड हो गया, आपको यहाँ पे ये ऑप्शन शो होगा ही होगा ड्राइवर्स एंड डाउनलोड का। अब आपको यहाँ पे करना क्या है कि अब आपको यहाँ पे ये सर्च बार आपको यहाँ पे शो होगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है कि आपको अपने लैपटॉप का, जिस भी कंपनी का लैपटॉप है, जैसे फॉर एग्जांपल डेल का है तो डेल का ये सर्च बार में आपको यहाँ पे टाइप करना है, अपने लैपटॉप का सीरियल नंबर को आपको यहाँ पे टाइप करना है। मैंने अपने लैपटॉप का सीरियल नंबर को आपको यहाँ पे टाइप करना है। अगर बाय the way आपको अपने लैपटॉप का सीरियल नंबर मालूम नहीं है कि क्या है, तो आप अपने लैपटॉप के नीचे की ओर देखोगे, वहाँ पे आपको एक स्टिकर लगा हुआ होगा और उसी स्टिकर में आपके लैपटॉप का serial number, model number, total detail वहाँ पे मेंशन किया होगा। तो आपको उसी सीरियल नंबर को आपको यहाँ पे टाइप करके आपको यहाँ पे सर्च करना है। जैसे मैं यहाँ पे अपने लैपटॉप का सीरियल नंबर को यहाँ पे टाइप करता हूँ सी टू, जैसे मैं यहाँ पे टाइप किया हूँ, then यहाँ पे सर्च करता हूँ तो आप यहाँ पे देखो कि यहाँ पे मेरा लैपटॉप का जो मॉडल है, जो सीरियल नंबर है, यहाँ पे टोटल डिटेल यहाँ पे शो हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे करना क्या है कि आपको यहाँ पे ड्राइवर्स एंड डाउनलोड वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे चले जाना है। इस ऑप्शन पे जाने के बाद फिर आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको यहाँ पे एक्सटेंड का ऑप्शन आपको यहाँ पे शो होगा। तो इस एक्सटेंड वाले ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके लैपटॉप के रिलेटेड जितने भी ड्राइवर्स एंड सॉफ्टवेयर्स वगैरह है वो आपके यहाँ पे लोड होना स्टार्ट हो जाएगा। लोड होने के बाद आपके यहाँ पे सारा आपके यहाँ पे सॉफ्टवेयर्स आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे आपको हम्म यहाँ पे जैसे देखोगे यहाँ पे आपको Intel H D graphics driver आपको यहाँ पे शो हो रहा होगा, जो ये ग्राफिक्स ड्राइवर है। तो आपको करना क्या है कि आपको इसको ही आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है, जो ग्राफिक्स ड्राइवर होगा आपके लैपटॉप के रिलेटेड। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे डाउनलोड का आपको यहाँ पे बटन शो होगा, तो आप इस डाउनलोड वाले बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। और डाउनलोड हो जाने के बाद फिर आपको उस ग्राफिक्स ड्राइवर को आप यहाँ पे इंस्टॉल कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे इसे डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ, ना ही इंस्टॉल कर रहा हूँ। मैं इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ ये वीडियो और भी ज़्यादा लॉन्ग हो जाए, लेकिन आप यहाँ पे डाउनलोड कर आप इसे इंस्टॉल कर लीजिएगा। आप किसी भी सॉफ्टवेयर को या किसी भी गेम को आप इंस्टॉल किए हो, नेक्स्ट नेक्स्ट इंस्टॉल फिनिश कर कर आपको सेम प्रोसेस के साथ आपको इसे भी इंस्टॉल कर लेना है। और इंस्टॉल हो जाने के बाद, इन सभी को कर लेने के बाद, जितने भी मैं यहाँ पे मेथड्स बताया हूँ, सिक्स मेथड्स मैं आपको यहाँ पे टोटल बताया हूँ, उन सारे मेथड्स को कर लेने के बाद फिर आपको यहाँ पे फाइनली आपको एक बार अपने सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। और रीस्टार्ट करने के बाद फिर आपको यहाँ पे चेक करना है अपने कैमरा को ओपन कर कर। जैसे मैं यहाँ पे कैमरा को ओपन करता हूँ तो जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मेरा जो कैमरा है यहाँ पे प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है। तो इसी तरह आपको यहाँ पे चेक करना है कि यहाँ पे आपका जो कैमरा है वो अब यहाँ पे वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर इनकेस अगर इनकेस ये सारे मेथड्स को अप्लाई करने के बावजूद भी अगर आपका यहाँ पे जो कैमरा है वो प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करता है तो आपको यहाँ पे फाइनली आपको अपने सिस्टम को रीस्टोर करना होगा। और रीस्टोर करने से क्या होता है और कैसे किया जाता है, मैं उसके रिलेटेड ऑलरेडी सेपरेट वीडियो बनाया हूँ और मैं उस वीडियो का लिंक अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो आप वहाँ पे जाकर आप उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं और अपने सिस्टम को रीस्टोर कर सकते हैं। और गाइज अगर आप अभी तक मेरा अनदर सोशल मीडिया को फॉलो नहीं किए हो, ज्वाइन नहीं किए हो, तो जल्दी जाके ज्वाइन कर ले, फॉलो कर ले, क्योंकि मैं वहाँ पे बहुत सारा वीडियो कंटेंट और बहुत सारा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सॉफ्टवेयर वगैरह डालता रहता हूँ जो आपको हमेशा कभी ना कभी काम में ही आएगा।
तो गाइज मैं फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, till then and bye bye. और एक बात और, सब्सक्राइब बटन पे दो तीन फैट लगा दीजिएगा जिससे सब्सक्राइब हो जाए और घंटी वंटी गिर जाए।